करनाटक और जैसे कि मेरा आपने लास्ट व्लॉग्स देखा होगा करनाटक में हूं मैं आज मैं निकल रहा हूं मुंबाई के लिए एक्चुली देखते अभी सीन कुछ अलग हुआ है मेरा प्लान था सुबह के तीन बजे निकलने का बट मैं काफी लेट निकला हूं रिजा ने उसके पीछे तो साथ चलते जलते डिसकस करेंगे क्या हुआ एक्चुली एंड और स्टॉप कहां लेने का प्लान्स था करके अभी मेरा जो डेस्टिनेशन था एक्चुली हम लोग जहां पर रह रहते घर पर तो वहां से कुछ में 48 किलोमेटर्स आ गया हूं टूवर्ट्स मुंबाय अभी सीन कहा होता है मालू मैं आपको जबी हम निकलते हैं कोई भी घर से निकलते हैं कई जाने के लिए कई दूर जाने के लिए तो half the way almost 70% of the journey आप रेकॉर्ड कर सकते हो उसके बाद काफी बोर होना चालू होता है और रास्ता खराब हो गया तो मूरी चला जाता है से मेरे साथ हुआ था तो मैं जब निकला था घर से तो मैंने अच्छा कासा डिस्टेंस का और अब किया था और आप से तुम करने ऐसे कहीं ना तो सीधा एक पास्ट कमिंग बस भी सोगा या फिर ट्रक होगा सीधा उड़ाई डालेगा तुमको तो वह जारा ध्यान में यहां पर रखना चाहिए मैं जैसे बताया था मेरे लास्त जर्णी में मैंने काफी सारे एक्सेडेंस देके यहां पर और सुनते हा रहा हूं यहां पर बहुत एक्सेडेंट होते हैं एक चीज बताईए अभी मेरा ओडियो क्वालिटी कैसा लग रहा है आपको विकॉस लास्ता है मैना किसा हो गया था मैं एक्चली मेरे गोप्रो से व्लॉप करता हूं तो मैं मेरा माइक का जो सेटिंग गोप्रो में तो हमें स्टेंडेट बलस में रखनाम पतता कोई भी माय क्युक्त करों यह इस सब्स्रण बेंगां यॉत जायक तो मैंने ब्लॉप मेरे जोब हो मैं लुखा इसा हुआ कि माीशता का सेटिंग प्लॉस पूरा ब्लॉक किया मेरा जर्नी जो था सोलो राइड का जर्नी उसमें ब्लॉक कर रहा था मैं तो जब एडिट करने लिया तब ही देखा आरे यार लपड़ा हो गया करके बोला मैंने करें एब्लॉक करते हैं तता है इसमें काई से यह माइट कर और स्टेंडर सिर्वास जाता है आहां इसमें कलिए-स प्रॉपर आवाज रहा अग्रागा इस उ тур फ्रॉपर लिंग कोई क्रिश ए तो सब होगा काम चालो है उड़पी के भार के साइड में और रास्ता तो बहुत बेकारी है वैसे भी पूरा टूवे है वन में तो है ही नहीं मरवेंटे बीच दिखाने के लिए मेरे प्रिवियस जो रोड ट्रिप का व्लॉग था उसमें तो मैंने कवर अप किया था यह बीच को काफी अच्छी बीच है बट एक टाइम पहले मलब अभी तो कुछ नहीं है अभी ऐसा बनाया है डेवलप की है जब यह डेवलप नहीं थ यह जगा तो यह जो रास्ता है ना यह जो रास्ता है नैशनल आइवे यहां पर बीच है और यहां पर नदी है ऐसा सीन था नदी आपको दिखाता हूं मैं आगे अगर दीकात हो इस साइड से नहीं दिखेगा नौमली विकॉज टू लेन का कर दिया ना उन लोग ने हाई टाइड होने गा तभी काफी पानी है ना सब हाइवे पर आ जातागा अभी एक ऐसा है मरीन ड्राइव जैसा करके रखाया पत्तर वितर सब डाल के रखाया हां पर हाई टाइड को रोपने के लिए यहां से ना ड्रोन शॉट लेंगे ना तो एक नंबर भी आएगा The silence fades into the night coyote sing at the moonlight these open highways are calling our name and now it's time for us to escape तो गुड मॉनिंग एविवन एंड वेलकम बैक सो कल के दिन मुझे अपडेट करने नहीं हुआ रात के डाइम पे बिकॉस बैटरी डेड था पूरा एक्जास्ट हो गया था रीजन था रास्ते खराब थे और डाइवर्शन काफी सारे थे जैसे पुने नजदिक आते गया तो मैंने होट ली है पुने में मेरा दोस्त का घर है तो कल अपडेट करने नहीं हुआ खाना भी ना खाया और पटक से सो भी गया मैं अभी हम ल क्लाइमेट है यहां पर पूने में और रूम तो जबरदस्त है वाई मतलब हुआ जो चलती है एक नंबर है नास्तर विस्टा सब हो गया एंड सोचा की चलो अपडेट दे दू बिकॉस कल तो मैं को ब्लॉक करने हुआ नहीं रात काफी हो गई थी आल्मोस साड़े बारा ब प्रिवियस डे मैंने कुछ एरॉंड सेवन फिफ्टी एंडे किलो मिटर किया था तो उसके वज़े से क्या हो रहा था आज के दिम डिस्टेंस कवर करने को काफी तकलिक हो रहा था मतलब यूनों टायर्डनेस होता है एक तो के मैंने सिर्फ रात बरस हो है बस बाकी कुछ तो अब ही जब पहुच गया हूं तो मैं आपको पताना चाहूंगा जितना मेरा पेट्रोल का एलवेंस हुआ सिप पेट्रोल का ही अलेवेंस हुआ बाकी सब खाने पीने का मैं नॉमल ही जबी ट्रावेल करता हूं यह तो नॉमल ट्रावेल था एरॉंड 800-900 किलो मिटर्स क मैं गैस सब्सक्राइब नहीं कर रहा था सिर्फ नॉमल अपना जो माजा या फिर कोई भी ऐसा जूस होगा नीरा होगा या फिर को ऐसा जूस वाला रहेगा तो वहां पर मैं सिर्फ जूस पीता था और बाकी कुछ ने सो नॉमल अगर खर्चा देखा गया तो 4,500 के आस पा बutton comment down below your thoughts on this blog and share with your friends and if you're new to this channel do subscribe until then stay safe ride safe, bye